प्रतिक्रमन करता हुपर उनमें कोई चेंज नहीं आ रहा है प्रतिक्रमन से उनमें चेंज नहीं हैगा हमारा द्वेश खत्म हो जाएगा हमें दूसरे बहु के कर्मसुदर जाएंगे यह तो पुर्व भव के इसाब से आये है शिखना इसाब पर अभी नए बीश तो सुधार हो एक्चिली जन्म से लिके बृतियु तक कर्म फॉल है और कर्म फॉल पिछले जो बुरे बीश डाले अच्छे बीश डाले उसके फॉल आ रहा है अभी नए बीश सुधार हो हम वहर, जह, राग, द्वेश, मोह में फसना नहीं है फस गए तो गए पुर्व भव में फसे थे तो यह फल आ गया अभी जैसे इस परिक्षा में 70% आये तो दूसरी परिक्षा सुधार हो उसमें 80-90% आये लाकि जगडा इस तियास में इतना परसेंट प्रफेसर आइसा है एक्लासिस वाले इसे स्कूल आईसा हाना kis software को गाली गाली मत दो हमारा परिक्षा का study बिच्छा आगया परिक्षा तो यह लाइफ रिजल्ट है नई कोजी सुधारो नई परिक्षा सुधारो समझ में आता है आपको और वाइप को सुधारने के लिए प्रतिकमण है नहीं हमें संसार से चुटने के लिए कि शादी किया हमारा मोट़ा, ड्राइन विघए कि ऊपर प्रत्या ख्यान करो लूब्ह 0, 8 विनासी चीज מצ़ीव Ko mismos सीजनी है। मैं तो मोख्ष में जाने के लिए तरों जल्दी से स्ति तुर्थ आhand ith कि мेरे राटन्थ करें दुर। पांधिये हैं। आज़ू। श्कीहारत पिर श्कीम करें। मेरी र 들어오 है यू लुण अपका आते हैं। किक यू रहते हैं। फिर अफपकें भी रदू। मुझे पुखें। पू palavra कि अहले हैं। आप छूट जाओगे, आपके प्रती जितने भी राग, द्वेश, अभी प्राइम हो छूट गए तो आपको कोई बान नहीं सकेगा, भगवान मावीर के उपर कितने लोग द्वेश करते थे, कितने लोग राग करते थे, भगवान वितराग रहे, अराम से मुक्ष चले गए, इराग द्वेश वाले रहे गए इदर, आप अपना सुधारो, पोशिश कर रहे हैं, समझ लो पहले बात, आप को प्रतिक्रमन करते समय, जो वीधी बोला है, वो भी वीधी हर समय बोलना है क्या? ने, ने, ऐसे नहीं है, एक्चलि सामाइक के टाइम, दोस्त को देखा, और अमारा भाव क्या है? गलती है, इसे नहीं होनी चाहिए, भाव प्रतिक्रमन है, डिटेल में तो क्या है, कि बहुत चिकना हिसाब होगा, वह स्टिकी फाइल है, तो फिर उसके प्रतिक्रमन सही तरीके से नहीं हो पाते, और अतिकरमन ज्यादा हो जाते है, वहाँ डिटेल म है, तो भाव प्रतिक्रमन है, और सामाइक में आप देखते हो, तो प्रतिक्रमन डिटेल से करने की जरूरत नहीं है, और साधान भाव से प्रतिक्रमन है, और विधी, हर समय बोलने की भी जरूरत नहीं है, भाव प्रतिक्रमन है, समझ में आया ना आपका? जय सचिदनन, पुझ्जसरी कोटी-कोटी प्रणाम, जुतापन रखने के सामाइक में, मैं और चंदुलाल अलग रहे, चंदुलाल क्या करते हैं, उसे मैं देखू और जानू, यही मेरा काम, यह जो बताया है, तब कभी-कभी चंदुलाल के मन में भुरे विचारत है, तब करते हैं, तब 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 करते ह I am hungry, I am sleepy. तो हम देखते रहे था किसल बरावा पुतलाच चल रहा है, बोल रहा है, तो इसको भी देखना है. सिर्फ किसी को दुख पहुचाया, ऐसे वीचार, वानी, अचरण, उसके प्रतिकमन कराएंगे. बहुत हो गया, ज्यादाा ठंकि बज़या ज्यादा सफ्ट्री प्रा रहाने का नहीं, ज्यादा भ хотव अजय Bubag 나서, ज्यादा प्राणों से प्यारे हैं. आपास बुलाते हैं, चडनों में बिठाते हैं, प्रेम की गंगा में हमें नहलाते हैं, ग्यान की सर्का में हमको डुबाते हैं। जैसस्दा नग्या। सुषीला, अगर भाला पूंटे का? अगर भाला कि Bhandan झी बोलते हैं, तो राम झी का चहरा सामने आता है. तो लोनों में नहीं ठोड़ा सा कोई बद नहीं, देखने वाले कोvicिको, नहीं को अपर को सिर्श्ता को देखो कि इनके प्रिकाश इनके प्रहां में दिखता है, ये चहरा. और रामचंदर जी के भीतर भी परमाघ्टमा देखो दॉझ से बातर भी यह परमात्मा देखो और अगे की बाती है कि द्रश्य है। दृष्त हमारां आत्मा के परकाश में सब्टिकता है, यह कर देख नय का तो यह जिस नाम रूक से कैसे ऊपर उठे जिराकार है, शाकार है, नहीं, अभी क्या है ज़िए पांच आग्यावापरो, तिरे दिरे ये छूट जाएगा, पुर्वअ अभ्यास से ऐसे निदिध्यासन हो जाते हैं, पुर्वकार्म का अभ्यास है, रामचंद्र जी, कोई कृष्ण बगवान किसको देखते हैं, किसी क हनमान जी दिखते हैं, किसी को साही बाबा दिखते हैं, तो ये पुर्वके अभ्यास के आधर से है, अभी हम तत्व दरश्टी से देखेंगे, तो दिरे दिरे नॉर्मन हो जाएगा, आच्छा, बोलो, तीपक भाई, मुझे ज्ञान से वसे फाइदा तो बहुत हुआ है, चारो तरफ के प्रकिर्टी भी बहुत अच्छी बन गई है, लेकिन फाइल 2 के मेरे को बहुत दोष दिखाई देते हैं, उसमें शुद आत्मा नहीं दिखाई देती है, बहुत कोशिश करती हूं, लेकिन वहां से दृष्टी हटती नहीं है, मतलब दोष दिखाई अच्छी बहुत कोशिश करती हूं, लेकिन वहां सामाइक बढ़ाओ, सामाइक में हमारा टाइम रहता है, लेकिन अमारा निश्चे के अनुसार हम जागरती सेट कर सकते हैं, तर दिखाई बैटने का अधापोना बैटने का और चार वाक्य वापरने के एड़ेश बता है, उसकी गलती हुआ सोन्या है, विमला को बताने का आप ही भुगत रही है, आपके गलती, सामने वाले का क्या दोस्त, और बाद में सुधात्मा को याद करो, दादा बगवान को याद करो, माफी मागो है, दादा बगवान मुझे निर्दोस देखने की शक्ती दो, अभी प्राय तोड़ने की शक्ती दो, पांच अगया से मैं व्यवार करो फाइल तू के साथ ऐसे शक्ती दो, प्राद में उनके साथ व्यवार मेरा ऐसा नहीं है, लेकिन मैं मतलब फाइल वन से ही परेशान हो गई है, तो सांती से बेठके शक्ती मागो दादाजी से अर प चद्धिपक भाई आपके जैसी सहस्ता मुझे प्राब तो मेरी ऐसी बाहपना है, यही रस्ते पर हम चल रहे हैं, बोलिये, आपको कोटी-कोटी प्रणाम मैं शिम्ला से आया हूँ, अपनी मम्मा के साथ, और मेरी मम्मा आपका प्रोग्राम रेगुलरली देखती हैं, हर देखती हैं, मतलब दिन में तीन बार स्वेरे, शाम को छे वजे रात को, वीशे खाना खाएं ना खाएं, प्रोग्राम आपका जरूर देखती हैं, तो उनके साथ-साथ मैं भी आपका प्रोग्राम जब वो देखते थे तो मैं देखने लगा, और जब मैंने आपको सुना तो मैंने सोचा, हाँ, जो भी बोलते हैं, बहुत पते की बात बोलते हैं, अंदर से, कि मतलब जो भी मैं सोचता हूँ और जब भी मैं आपको सुनता हूँ, तो अंदर से एक आनंद की लहर उड़ती है, और एक समाधान दिखाई देता है, और वैसे कहते हैं कि ग्यान से इ जो भी हौच पॉच हो रहा है इसको इग्नोर करने की शक्ती मिलती है तो मेरे मेरा प्रशन यह है दिपक भाई कि ए मैंने मेरा प्रशन भी हुई था जो पहले दिन सत्संग में हुआ एक सूक्ष्म स्थूल सूक्ष्मतम और प्रतिकरण प्रतिकमन के उपर पहला हमारी रीड तो मेरा यही था कि जब भी मैं औरों के बारे में औरों के लिए जब भी कुछ गलत भाव बिगड़ता है मेरे मन में तो मिर को यह मिर को यह पता है मिर को मैं जितना मैंने सुना है आप से कल मैंने ग्यान भी लिया है तो मिर को इतना पता चला है कि मैं एक शुद आत्मा और मेरे को अपने भाव किसी और के प्रती किसी और की वज़ा से बिगाड़ने की कोई जुरूरत नहीं है जुरूरत नहीं क्योंकि उससे मेरा ही नुकसान है तो बीच बीच में मैं लेकिन इतना फच जाता हूं इस दुनिया में और उस सिचुएशन में के मेरे को मैं मतलब वापे उसी ट्राक पर आ जाता हूं मैं उनके बारे में कुछ गलत सोचता हूं या फिर कुछ ऐसे वैर की फीलिंग आती है मन में पर फिर कभी मलब वो स्लिप हो जाता है बीच में मैं एक तरह से स्लिप कर जाता हूं यह क्या है कि प्रकृति का हिसाव ऐसा ही है यह कि अज्यानता में कर्म बांदे है वह अज फल दे रहे है अब आपको जुदापन की जागरती सुरू हो एक मैं तो शुदात्मा हूं यह फाहिल बन के मन में ऐसे भाव बिगड जाते है उसके पास प्रतिकमन कराना है और क्योंकि हम जुदा रहेंगे तो श्टीरिंग को राइट के या लेफ गुआ सकेंगे तो हम ही एक है मैं और भव्य एक हो गए तो कौन कुसको सुदार सकेगा तो भव्य जुदा है आप शुदात्मा जुदा है भवय के मन में बिचे बुरे विचारा है तो भवय को बताने कियों गलत सोचते हो शुदात्मा देखो निर्दोस तेखो तो अपने आप नॉर्मालिटी आते जाएगी समझ मैं क्योंकि बुरा होने का चांस है कल्यूक का मामला है और बुरे कर्म हम लेके ही आया है वो फल देंगे तो बुरे भाव निकलेंगे भीतर से और हम जुदार हो रहा है कि देखेंगे तो उसको प्रतिकवन से सुधार सकेंगे दीपक भाई जो गनान है वो एक तरह से आप बोलते हैं साइंटिफिक एक्दम फॉर्मिला बेस्ट है एक इधर है अगर इकोल टू के इधर जो है वह उदर जाके एकोल टू होगा तो मैं अगर दूसरे प हो आपको भीतर से ही जवाब मिलते रहें समाधान मिलते रहें और दोश्णों से मुक्ति मिलते रहें और समझित थो लिए एक तो इतना मतलब बच्छपन से इतना मौ है कि पर अब वो अलग बात है पर अब यह कि मुझे भी आपके साथ आपकी फ्लाइट बूर्ड करनी है मुख्षगती वाली अभी क्या है कि ममी के परती मोह तोड़ना नहीं है और ममी को दुख नहों ऐसे व्यवार में रो अपक्षापुरी नहों गए तो दुख नहीं देना है ऐसी जागरती रखेंगे जय सच्चदानन सरीता पुझी श्री मुझे अपना अनुपह सवाल का जवाब तो मिली ही गया है बरो बरो सब कुछ जैसा आप बताते हैं वह सब दिखाई देता है कभी वह कुछ भी कहते हैं तो सब शुधात्मा दिखाई देती है और उसका नती मतलब यह आता है कि वह कुछ बोलते भी है ना गुस्से में तो वह सब पॉजिटिव निकलता है जब मेरे मन में यह चल रहा होता है कि और पुझे श्री जब से मैंने ग्यान लिया है, दीरे-दीरे आगे चल रही हूँ, तो इतना आनंद, जितना हम इस ग्यान को अप्लाई करते हैं, या जितना दूसरे में शुद आत्मा देखते हैं, उतना मतलब हमारे अंदर इतना आनंद, आनंद, आनंद की उसको हम बताई कोई शब भी नहीं है, बहुत अच्छा, आपको इतना आनंद होता है, तो दादा जी, मेरो मा को, दिपक भय को कितना आनंद होता हूएगा, जै सचितार, गने जागे, परो, छब रात महावरत का अर्थ का है, यह पांच महावरत तो मालूम है, सत्य महावरत, अहिंसा अचार्य महावरत, ब्रह्माचर्य महावरत, और छठा महावरत पीछे के आचार्य महाराज उने रखा है, रात्री बोजन नहीं करना, उच्छा महावरत बोला जाता है, आप तो करना, जरूर करते हो तो करना, नहीं करते हो तो मत करना, और हमें इतो चरण विदी में सब व हो जाती है तो उनके प्रतिकमन करना है प्रार्तना करनी है जीवन के आदमी के रागद्वेश के हम प्रतिकमन करते हैं इसे इनके भी प्रतिकमन कर सकते हैं इनको प्रार्तना इस प्रकार करनी चाहिए वह जहां है वहां सुक्षान्ति पाए मोक्ष मार्क पाए से मंदर स्वा Gothic 2 देंट रिए प्सको जो लाइने हैं जगत का जीव की स्थिती क्या ए यजगत में अनाधी काल से घू रहे चाहर गति में उसमें कभी के बार कोई जीव को घ्यानी पुरुष मिल गए वत जो आत्मध्रih होताह के AG असको सक कित व्युवा तो उसको अनादी अनन्त की जो साइकल चे तुट गई और अनादी सांत बोला जाता है, अन्या अन्त आया, अनादी की जो बटकन है, उसका अन्त आया और सम्किती शुरुवाद होई गए, और सम्किती शुरुवाद भी वापस बढ़के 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 केवल नन तक रहेग तो उसको साधी सांत बोला जाए साधी सांत और केवल ज्यान के बाद निर्वाण होगा तो वहां से जो सिद्ध स्थिती है सिद्ध बगवान की स्थिती वो अनंत काल रहे रहेती है साधी अनंत बोला जाता है सिद्ध बगवान की स्थिती साधी हुई साधी अनंत काल तक रह शाराज बर हेंसे अननत में पर निर्वान वने के बाद साधी अनन्त साधी साधी इक और प्स्चिन था आप थे अपने आप पाइढ बद आरंपताये थू क esperar में बभावकर्णद्रव करुंत बताई जो चून्च पूरिंगों इस उसमें बाइज उसमें तो तो एक्जाम्पल है कि मुवबप्ती जलती है, ऐसे प्रकाष भी देगी, म्यूम भी जलते रहेगा, दोरी भी जलते रहती है, तो यह एक्जाम्पल है, एक कर्म, ध्रव्य कर्म ऐसा है, इस सिर्फ फल देता है, प्रगट होता है, फल देके खतम होता है, प्रगट होता है, य सौ सौ रूपया के हजार नौट है हम एक निकालेंगे वापरेंगे खतम हो गई दूसरी निकालेंगे वापरेंगे खतम हो गई ऐसे एक-एक कर्म उदय में आता है फल देता है एक्जोस हो जाता है तो यह समझने के लिए एक्जामपल दिया है पूरी किताब में ऐसे यहने म ज्ञानता थी कि मैं ही क्या नाम आपा मैं अर्विंद हूँ और मैंने किया वो करता भाव से कर्म बानते थे वो आपका छोड़ गया तो भाव कर्म उड़ गये द्रव्य कर्म फाल देके चले जाएगा शारी किताब में मुझे खतम होती है तो ये ममी पापा के प्रती अभी क्या करना है कि माबा अपने भी ध्यांद रखना चाहिए कि बेटे को बुरे शब्द न बोले और बेटे का व्यवार कुछ रहेगा थोड़ा मौ वाला होएगा अग्रा वाला होएगा मन मानी करेगे हम प्रेम से इतना समझा सके उतना समझा हो अगर दुख मत दो उनको अब जो कितना उसको ठेस लग गई है इतना भाव बिगड गया है और इसी शब्द के आधार से ये माबा अपने कोई बोला है तो मर क्यों नहीं जाती अब ये शब्दों के ऊपर तो उसको अतना अगाद लग गया है तो एक बार ऐसे स्टेप ले भी सकती है क्योंकि दिमाग में एक ही बात कुमते रहेगे बस माबाप को अपसंद नहीं है मेरा कोई जीने का अधिकार नहीं है ऐसे बिगड जाता है जीवन तो किसी माबाप को भी बहुत ध्यान रखना चाहिए मुझे तो एबोर्शन करा ना था तू बज गई मर गई होती अच्छी थी ऐसे बोल देते कभी नहीं बोलना चाहिए कभी क्योंकि बेटा जो भी है वो अपने कर्म से आया और हमें उसको एंडल नहीं करने के लिए हम कैसे भी आकषेप दे देते हैं कुछ भी मिहना टोना सुना देते हैं उसकी प्रकृति है और रहेगा प्रकृति हमारी भी प्रकृति है पर हमें दुख न हो जाए और मरने वाले शब्द तो वहां तक जरूर नहीं बोलना चाहिए यह तो बहुत आगात लग जाता है और बाद में बुरे स्टेप भी ले सकती है बाद में अभी तो प्रेम से जो भी है प्रेम से एंडल करो और नहीं तू है तो हमारा जीवन है हम तेरे लिए तो जीते हैं ऐसे दो-चार शब्द बोलके उसके दिल में घाव रुज जाए हीलिंग हो जाए ऐसे करना चाहिए तो उसकी प्रतिकमण करना चाहिए मुझे प्रतिकमण भी करना चाहिए और दूसरी बार प्रेम से अच्छे शब्द बोलो तो उसको लगेगा पहले बोले थे, वो कतम हो गया, यह तो पर हैं बहुत बताते हैं मम्मी पपा, नहीं ऐसे तो क्या होता है, मैं हमेशा उसको बहुत प्यार से रखती हूँ, बहुत प्यार से, और एक दम बहुत ध्यान से रखती हूँ, उसको कभी एक निभोती लेकिन बा अभी जो भी है आप ख्याल में रखना और बात को चेंज कर देने का एटा ऐसा है तो तो यह है वह अच्छी तरह दो चार सब्दा बोलेगे तो प्रेम उसको लगेगा दिल से घाव मिट जाना चाहिए जैसे कि हमारा भी जन्म मनुष्य रूप में हुआ है और घर परिवार म तो कर्म अच्छे कर्म बुरे कर्म जो भी जाने अन जाने में होते ही रहते हैं तो इसमें जो भी हमारा कर्तव यह है व्यावार है घर परिवार के प्रती और अचानक अगर हमें कुछ हो गया और जिम्मेदारी जो है नहीं हो पाती है तो क्या यह मोच्छ मार्ग में बाध इनका हिसाब था हमारे साथ हुतना ही हम कर सकेंगे इसाब पुरा हो गया तो हम छूटा हो जाएंगे हैने कोई जिम्मेदारी हां हमें उनके प्रतिराग द्वेश अभाव तिरसकार है तो के स्पेंडिंग रहेगा दूसरे बहु हिसाब में आएंगे हम प्रतिकमन करते हैं फाइलों का संभाव से निकाल करते हैं तो हम छूट जाएंगे जिम्मेदारी कम जादा पुरी कर सके उसका कोई गुना नहीं है बरो बरे हमारी भाव रखना है के पुरे पुरी जिम्मेदारी पुरा करें एक दूसरे को दुख न दे संभाव से एक एक फाइल का निकाल करें, यही भावना रखो, तो आपकी safe side है बाद में, जै सच्छी देलान, हाजी